नमस्कार, Swaad Masaledar चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ अपनी बेटी के टिफ़िन के लिए कुछ हेल्दी सा, टेस्टी सा nashta. इसके लिए हम लेंगे मूंग की दाल और उसकी आधी चने की दाल। इन दोनों को मिलाकर अच्छे से वॉश करेंगे। ये मैंने रात में भिगोकर रख दी है। आप इसको दिन में अगर बनाना चाहें तो तीन से चार घंटे के लिए भिगोकर छोड़ सकते हैं। इसको मैंने दो से तीन बार वॉश कर लिया है। बस अब इसको भिगोकर छोड़ देंगे। अब चेक कर लेते हैं, तीन से चार घंटे हो चुके हैं इसको और ये अच्छे से फूल चुकी है। बस अच्छे से इसका पानी चेंज करेंगे और उसके बाद इसको एक ग्राइंडिंग जार में पलट देंगे। इसको पीस कर एक फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। उसमें डालेंगे दाल, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग। ये सबको डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे। बीच में थोड़ा पानी भी ऐड कर लेंगे और ये अच्छे से बैटर बनकर तैयार है। इसको पलट लेंगे एक बड़े बोल में, जिससे हमें इसको चलाने में थोड़ा सा फेंटेंगे इसको तो आसानी रहेगी। अब इसमें डालेंगे हरा धनिया, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे इसमें अजवाइन डाइजेशन के लिए और इसमें ऐड करेंगे अमचूर पाउडर टेस्ट के लिए। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और कुछ बूंदे तेल की। अब इन सबको मिला लेंगे, अच्छे से फेंट कर इसको एक फ्लफ़ी सा बैटर बना लेंगे। इसके बाद हम लेंगे कुछ उबले हुए आलू और उसको कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो मैशर से भी उसको मैश कर सकते हैं। उबले हुए आलूओं में हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, काली मिर्च कुटी हुई फ्रेश काली मिर्च और साथ में डालेंगे बहुत थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, हरा धनिया और बस इस सबको मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा मसाला भी बनकर तैयार हो चुका है। अब लेंगे हम ब्रेड की स्लाइस। ब्रेड की स्लाइस पर बहुत थोड़ी सी हरे धनिए की चटनी लगाएंगे। उसके बाद इस पर आलू का मसाला अच्छे से फैला देंगे। दोनों स्लाइस पर फैलाना है अच्छे से। और उसके बाद हम लेंगे एक चीज़ स्लाइस। उस चीज़ स्लाइस को इन दोनों ब्रेड के बीच में रख देंगे। चीज़ स्लाइस, लाल मिर्च का पाउडर, ये सब डालना ऑप्शनल है। ये आप अपने टेस्ट के, अपने बच्चों के अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं कि वो कितना तीखा खाना पसंद करते हैं। कुछ बच्चे चीज़ स्लाइस भी पसंद नहीं करते तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। बस अब इस ब्रेड में अच्छे से कट लगाकर छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। स्क्वायर शेप में, बीच में चीज़ स्लाइस भी दिख रहा है आपको। बस अब इनको अच्छे से, ये जो हमने बैटर बनाया था दाल का, इसमें अच्छे से कोट करेंगे और उसके बाद इनको तल लेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे ताकि दाल अच्छे से पक जाए इसके अंदर।
और बस ये सब डाल दिए। इसके बाद इनको फ्राई होने देंगे। इस स्नैक्स को आप इवनिंग में या मॉर्निंग में कभी संडे को चाय के साथ या बारिश का मौसम हो तब भी आप बना सकते हैं। हेल्दी भी होते हैं, डाइजेशन में भी अच्छे होते हैं और टेस्ट तो अच्छा आता ही है इनका। ये बस अब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इन्हें अब अच्छे से निकाल लेंगे। निकाल कर इसे बटर पेपर पर रख देंगे ताकि इसका एक्सेस ऑयल बटर पेपर पर निकल जाए और उसके बाद इसको आप टिफ़िन में पैक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। ये मैंने कुछ पकौड़े इसमें रखे हैं और एक पकौड़ा मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए, गर्मा गर्म चीज़ी मूंग दाल का bread pakoda तैयार है। Enjoy. Thanks for watching. Please like, subscribe and share.